बिंट जिले के गोहद में परिक्षा में फेल होने से आहत एक छात्र ने मंदिर में लगे पेड़ पर फासी लगा कर अपनी जीवन लिला समाप्त कर ली मंदे परदेश बोर्ट परिक्षाओं के नतीजों से जहां छात्र चात्र आएं अपने भविश्य को लेकर प्लानिंग कर रहे हैं तो वहीं जिले के गोहद में परिक्षा में फेल होने से आहत छात्र ने मंदिर में लगे पेड़ पर फासी लगा कर आत्महत्या कर ली जानकारी के पुताबेक बेट के गोहद कस्वे में वाड करमा में 11 बड़े बाजार में रहने वाले चात्र ने हाई स्कूल के नतीजे देखने के बाद फासी लगाई चात्र का नाम अंकित कटारे बताया जा रहा है 15 साल का अंकित गोहद के अशास की मॉडल स्कूल में कक्षा दसवी में अधियन रख था शुक्रवार को जब MP Board High School परिक्षा के परिणाम घोसित हुए तो अपना रिजल्ट देखने के बाद हो काफी निरास था वहीं परिक्षा परिणामों में फेल हो गया था मिली जानकारी के अनुसार रिजल्ट देखने के बाद अंकित हथिया पूर मंदिर वाट कमांग बारा में पहुंचा वहीं मंदिर में अंतिम दर्शन के और फिर मंदिर परिशन में लगे नीम के पेंड पर फासी के फंदे पर जूल गया कुछ देर में उसकी मात हो गई वहीं जब पास पड़ोस के लोगों ने मंदिर जा कर देखा तो अंकित फासी पर जूलता हुआ मिला जिसकी सूचना घरवालों को दी गई जहां अस्पताल ले जाने पर डॉक्टर ने उसे इम्रत खोसित कर दिया है वहीं पुलिस ने पोस्ट बाटम कराने के बाद शापर जनू को सौप दिया है पुलिस ने मामला दर्चकर विवेशना शुरू कर दी है